ओम शांति। आज आपका सतासवें दिन का वरदान और आज परमपिता परमात्मा, निराकार परमात्मा या भगवान या अल्लाह या जिहोवा जो भी कहें आप उनको, वो आज हमें बताते हैं कि हमें किस तरीके से अपने कर्म करने हैं और हमें पास विद ऑनर होना है। पास विद ऑनर का मतलब क्या होता है ये भी हम समझेंगे इसमें, ताकि हमारे जो कर्म हैं उसके द्वारा हम स्वयं भी संतुष्ट हों। सबसे पहले परमपिता परमात्मा हमसे संतुष्ट हों, और अगर हम अपने आप से संतुष्ट, परमात्मा हमसे संतुष्ट, तो बाकी सारी आत्माएँ भी संतुष्ट हो ही जाएँगी। लोग कहते हैं कि दुनिया में किसी को संतुष्ट करना आज बहुत मुश्किल है। माँ बाप को बच्चों को, बच्चों को माँ बाप को संतुष्ट करना, हस्बैंड को वाइफ को, वाइफ को हस्बैंड को संतुष्ट करना बहुत मुश्किल है। लेकिन आज हम इसी चीज़ को समझेंगे कि ये सर्टिफिकेट लेना बहुत ज़रूरी है सबसे। तो आइए देखें बाबा कहते क्या हैं आज। बाबा कहते हैं पास विद ऑनर बनने के लिए, अब ये यूनिवर्सिटी है ब्रह्मा कुमारी ईश्वरीय विश्वविद्यालय, इस यूनिवर्सिटी में हमें अपने कर्मों को सुधार करके आगे बढ़ करके कैसे पास होना है, क्या-क्या हमारे सामने टेस्ट पेपर्स आएँगे उनको भी चेक करना और चेंज करना है अपने आप को। तो इसके लिए फिर पास विद ऑनर बनने के लिए सर्व द्वारा संतुष्टता का सर्टिफिकेट, पासपोर्ट प्राप्त करने वाले संतुष्ट मणि भवा। तो कौन सा सर्टिफिकेट है? एक पासपोर्ट प्राप्त करने वाले संतुष्ट मणि भवा। विस्तार में चलें। जो बच्चे अपने आप से, स्वयं से, अपने पुरुषार्थ व सर्विस से, अपने आप से अपनी जो स्थिति बनी हुई है, मानसिक स्थिति, हमारे अंदर कितनी पॉजिटिविटी है, कितनी प्योरिटी है, उसके ऊपर, उसके आधार पर हम अपने साथ में कैसे फील करते हैं, महसूस करते हैं, साथ में अपने पुरुषार्थ, हम जो परमात्मा को सुबह उठ करके याद करना, हर दिन मुरली पढ़ना, महावाक्य मतलब उसके साथ, और सर्विस से कि हम जब आत्माओं को उनकी सेवा करते हैं, उनको ज्ञान बांटते हैं परमात्मा के द्वारा दिया हुआ, ताकि उनके जीवन में सुख शांति आए, उससे ब्राह्मण परिवार के संपर्क से, जो हमारा परिवार है, ब्रह्म कुमारी इसका जो परिवार है, उनके साथ में आना, लेकिन उसमें भी न्यारा और प्यारा रहना, डिटैच रहना उस संबंध में भी। ब्राह्मण परिवार के संपर्क से सदा संतुष्ट रहते हैं, उन्हें ही संतुष्ट मणि कहा जाता है। लेकिन इसके विपरीत जिनको कंप्लेंट्स हैं, जो कि हर छोटी-छोटी बातों में नुक्स निकालना, कंप्लेन करना, सर्विस में मेरे को मौका नहीं दिया, मैं अच्छा बोलता हूँ या अच्छी बोलती हूँ, मुझे देना चाहिए था, उससे भी असंतुष्ट है ना, अपने आप से भी असंतुष्ट कि अमृत वेला ठीक नहीं होता, उठ नहीं पाते, मुरली टाइम पे नहीं हो पाती, शरीर में को सपोर्ट नहीं करता सब कुछ करने के लिए, इन चीज़ों से भी अगर असंतुष्ट हैं, अगर हम अपने आप से और अपने पुरुषार्थ से भी अगर असंतुष्ट हैं, तो हम वो पासपोर्ट ले नहीं सकते।
फिर परमात्मा कहते हैं, सर्व आत्माओं के संपर्क में अपने को संतुष्ट रखना, जिसके भी संपर्क में आए, जो भी हो, जैसी भी आत्मा हो। तो बाबा कहते हैं कि सामान्य की शक्ति तो होनी चाहिए हमारे अंदर, जो जैसा भी हो, जैसी भी उसके संस्कार हों, जो हमें पसंद ना हो, है ना, कि ये मेरे अनुसार होना चाहिए, लेकिन वो अपने अनुसार जो करते हैं, चाहे बड़े हों चाहे छोटे हों, हमें पसंद ना हो, लेकिन उनसे भी संतुष्ट रहना, सर्व आत्माओं के संपर्क में अपने को संतुष्ट रखना व सर्व को संतुष्ट करना। संतुष्ट करना मतलब कैसे हो सकता है? जब हम सहन करेंगे और उनकी गलतियों को संभालेंगे। आगे देखते हैं, इसमें जो विजयी बनते हैं वही विजय माला में आते हैं। हम माला जपते हैं ना, 108 की माला जपते हैं, वो सारी जो आत्माएँ हैं उनकी यादगार है। 108 आत्माएँ जो कि संपूर्ण थीं और साथ साथ में उनके होते हैं दाने होते हैं, जो माला के दाने होते हैं, मणके होते हैं या रुद्राक्ष बोलो, वो सारी आत्मा रूपी रुद्राक्ष की पहचान है। और वो साथ साथ में क्यों? क्योंकि उनके संस्कार एक जैसे थे, इसलिए वो आपस में जुड़े हुए हैं, है ना। तो वो जो जपते हैं हम, वो परमात्मा ने उन आत्माओं को संपूर्ण बनाया, उनके संस्कारों को ऊँचा बनाया और उन्होंने सर्टिफिकेट लिया था, इसलिए उनकी यादगार है वो माला जिनको हम जपते हैं। लेकिन परमात्मा कहते हैं तुम जपते क्यों, अब तुम वैसा बन जाओ। तो परमात्मा कहते हैं, फिर बाबा कहते हैं इसमें जो विजयी बनते हैं वही विजय माला में आते हैं। वो है विजय माला 108 की। पास विद ऑनर बनने के लिए सर्व द्वारा संतुष्टता का पासपोर्ट मिलना चाहिए। अपने आप से भी, परमात्मा से भी, साथी संबंधियों से भी, ब्राह्मण परिवार से भी, अपने पुरुषार्थ से भी, मतलब कि हम जो मेहनत कर रहे हैं अपने आप को पीसफुल रखने उससे भी। तो पास विद ऑनर बनने के लिए सर्व द्वारा संतुष्टता का पासपोर्ट मिलना चाहिए। अब बात करते हैं कि हम जितना भी करें आत्मा संतुष्ट नहीं होती, लोग संतुष्ट नहीं होते, घर वाले संतुष्ट नहीं होते। परमात्मा कहते हैं पहले जब स्वयं संतुष्ट होंगे अपने कर्मों से और उसके बाद में जो हमने कर्म किया उसकी कोई इच्छा नहीं रखेंगे कि वो हमें अच्छा बोलें, बहुत बढ़िया बोलें, या हम इसलिए कर रहे हैं क्योंकि हम उनको इम्प्रेस करने की कोशिश कर रहे हैं, या उनको हम खुश करने की या राज़ी करने की कोशिश कर रहे हैं। नहीं, उसके लिए नहीं। परमात्मा कहते हैं पहले अपने अंदर जब खुशी होगी तो ऑटोमेटिकली वो कहाँ जाएगी, ऑटोमेटिकली उनके साथ में चली जाएगी, उनको एक तोहफा जैसे महसूस होगा। लेकिन स्वयं ही अगर संतुष्ट नहीं है तो औरों को संतुष्ट कर ही नहीं सकते। फिर आप बाहरी रूप से कर रहे हैं, आप ज़बरदस्ती कर रहे हैं, और उस ज़बरदस्ती का आपको कभी भी पासपोर्ट या सर्टिफिकेट मिल नहीं सकता, क्योंकि ज़बरदस्ती करी हुई चीज़ में ताकत नहीं होती, स्वच्छता नहीं होती, पवित्रता नहीं होती। जिस कारण से हम जब कुछ करते हैं और उनको संतुष्टता नहीं होती, उस कारण से जब वो कहते हैं कि हम संतुष्ट नहीं हुए तो हम और परेशान हो जाते हैं। तो परमात्मा कहते हैं कि इसके लिए क्या करना है, ये पासपोर्ट लेने के लिए सिर्फ क्या करना है, सहन करने। आपने किया, बहुत किया आपने उनके लिए, किसी के लिए, है ना, फैमिली मेंबर्स के लिए किया, तो सहन करने। वो संतुष्ट नहीं है, कंप्लेन कर रहे हैं आपको, हमेशा आपको बदुआएँ दे रहे हैं या आपके बारे में खुसर खुसर कर रहे हैं, लेकिन आप क्या है, आप सिर्फ सहन करने व समाने की शक्ति धारण करो।
एक जैसे हमने पिछले वरदान में सीखा था कि एक बच्चा जब क्या करता है, गोद में रहता है, वो पापा मम्मी के क्या कहता है, कपड़े खींचता है, बाल खींचता है, लेकिन क्या होता है कि वो पेरेंट्स जो है वो क्या समझते चलो बेचारा बच्चा है और नादान उसको समझ नहीं है है ना? तो उसकी जो गलतियों को समा लेते हैं, उसी तरीके से जो आत्माएँ अज्ञान में है, जिनके अंदर शक्ति नहीं है, कलयुग के अंत में बेचारी आत्माओं के अंदर, उनके अंदर सहन करने की शक्ति नहीं है, वो संतुष्ट नहीं है अपने आप से तो उनसे आप क्या एक्सपेक्ट करोगे? तो अगर वो कंप्लेन करते हैं तो उसको सहन करना और उनकी गलतियों को माँ बाप जैसे ऊँची स्थिति में रह करके समा लेना। तो बाबा कहते हैं, यह पासपोर्ट लेने के लिए सिर्फ़ सहन करने व समाने की शक्ति धारण करो, तभी आप संतुष्ट रह पाएँगे और संतुष्ट कर पाएँगे उनको। इसके साथ इसका अध्ययन करें, फिर से सोचें गहराई में। ओम शांति।